दिमाग में नई नई खोज होती है। सबसे पहले आपको अलग अलग तरीके बताए जाते हैं, ठीक है ना जी। अलग अलग टीचर्स अलग अलग तरीके बताते हैं, ठीक है ना। अविकेश कह रहा है क्या करूं सर, English समझ नहीं आता है। पढ़ने की कोशिश तो करेगा ना भाई, पढ़ने की कोशिश तो करेगा तभी तो कुछ समझ में आएगा, है ना। मैं आपको भी अविकेश यहाँ कुछ समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, इसको तो सुनना नहीं चाहता, समझना नहीं चाहता, फिर तो ये कहता है सर English समझ नहीं आता है, क्या करूं। भैया शादी कर लो, ठीक है ना, फिर तुम्हें जीवन भी समझ में नहीं आएगा, ठीक है ना जी। ये तो बड़ी बेकार बात हो गई है। देखो बेटा, आपका जो सवाल होता है ना कि मुझे English नहीं आती है, मैं क्या करूं, तो English एक पूरी पिक्चर है और पूरी पिक्चर एक बार में बैठकर देखने के लिए आपको भी समय चाहिए, आपको भी धीरे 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 हर एक एक्टिविटी को समझना होता है। लेकिन आप चाहते हो कि कोई ऐसा खेल मिल जाए कि चुटकी बजाए जाए और पूरी English आ जाए, किसी को भी नहीं आती, किसी को भी नहीं आती। पेशेंस तो रखो, हर दिन जो क्लास में पढ़ाया जाता है उसे ध्यान से पढ़ो, रिवाइज करो, नहीं समझ आ रहा फिर से रिवाइज करो, नहीं समझ आ रहा है फिर से पढ़ने की कोशिश करो। एक बहुत पुरानी कहावत है, बहुत पुरानी कहावत है, करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रसरी आवत जावत ते सिल पर परत निशान। आप बार बार देखोगे ना अपने इन वीडियो लेक्चर्स को, बार बार सुनने समझने की कोशिश करोगे तो ये संभव है ही नहीं कि आपको कुछ समझ ना आए। लेकिन हमारे जो बच्चे हैं वो चाहते हैं कि भैया अब तो कुछ ऐसा हो जाए, चुटकी बजा दी जाए, हमें ऐसे ही कुछ समझ में आ जाए। ऐसा ना कभी हुआ है और ना ही कभी होगा। ये ऐसे ऐसे सवाल हैं दिमाग के जो फर्जी सवाल हैं और जिन सवालों ने आपको लाचार बना दिया है। मैं उम्मीद करता हूं चीजों को समझने के लिए आप एफर्ट्स लगाएंगे। एफर्ट्स नहीं लगाना चाहते, भगवान आपका भला करे। खैर, अब हमारे जो बच्चे हैं किसी भी लिखे हुए पैसेज को जब देखते हैं तो पैसेज को देखने के कई सारे तरीके उन्होंने बना रखे हैं। एक तरीका तो अधिकतर लोग ये कहते हैं जी पहले क्वेश्चन पढ़ लो, क्वेश्चन के आंसर को पैसेज में ढूंढ लो, आपको जैसे ही आंसर मिल जाए आंसर टिक कर दिया, कहानी खत्म। फिर अगला।